RANCHI पहुंची राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग की उपाध्यक्ष अंजना पवार ने मोरहाबादी स्थित राजकीय अतिथिशाला में राज्य के सफाई कर्मियों के नेताओं के साथ बैठक की। इस दौरान राज्य में सफाई कर्मचारियों और उनके आश्रितों के सामाजिक, आर्थिक, शैक्षणिक जीवन और उनके पुनर्वास के लिए स्वरोजगार योजना से संबंधित मामलों की समीक्षा की गई। बैठक में कई अधिकारी नदारद रहे, जिसे लेकर आयोग की उपाध्यक्ष ने नाराजगी जाहिर की। वहीं वे राज्य में जाति प्रमाण पत्र नहीं बनने को लेकर अधिकारियों पर भड़क उठी। कहा कि जाति प्रमाण पत्र नहीं बनने से सफाई कर्मियों के परिवार कई योजनाओं से वंचित हैं, उन्हें कई कार्यों में परेशानियों का सामना करना पड़ता है। साथ ही उन्होंने कहा कि यहाँ लोग बिना सेफ्टी दिए ही सीवर में सफाई कर्मियों को घुसवा देते हैं, जिसके कारण हमारे सफाई कर्मी जान भी गंवा रहे हैं।
सर, सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी कि जो राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग होता है वो देश के प्रत्येक राज्यों में जाता है और वहाँ पर जो सफाई कर्मचारी हमारे लाखों की तादाद में काम करते हैं उनके और जो मैनुअल स्कैवेंजर्स होते हैं उन लोगों का हम शैक्षणिक, उनका आर्थिक और उनका सामाजिक स्तर कैसे सुधारें, उनका पुनर्वास हम कैसे करें, इसका अध्ययन करने के लिए जाता है। साथ ही एक बात मैं आपको और बताना चाहूँगी कि जो सफाई कर्मचारी वर्ग है वो बिल्कुल अंतिम पंक्ति में बैठा हुआ एक ऐसा सामाजिक वर्ग है जिनकी समस्याएं कोई ज़्यादा बड़ी बड़ी नहीं होती हैं, बहुत ही छोटी छोटी मूलभूत समस्याएं होती हैं जिनसे वो जूझ रहे होते हैं। तो आज यहाँ जो बैठक करी गई है तो उसमें पर्पज़ ये है कि कुछ पॉलिसी मैटर्स हैं जो सरकार अपने स्तर पर उनको कर सकती हैं, प्रशासन जो हाई अथॉरिटी हैं वो अपने स्तर से उनको कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने ये बैठक रखी है। और सबसे पहले एक बात तो और मैं बताऊंगी आपको कि जैसे देखिए हमारा एमएस एक्ट होता है, सुप्रीम कोर्ट का जो मैनुअल स्कैवेंजर एक्ट होता है, उसमें वो 2013 में बना है, लेकिन आज भी इस देश में जो समाज के बहुत ही गरीब तबके के जो लोग हैं वो सीवर में उनकी डेथ हो रही है। तो सीवर में डेथ क्यों होती है? क्यों जब सुप्रीम कोर्ट का आदेश है कि किसी भी मानव को बिना किसी संसाधन के उसको सीवर में नहीं उतारा जाए, लेकिन फिर भी ये सब चीज़ हो रही है। तो इसके बारे में भी हम आज डिस्कस करेंगे कि क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों इन लोगों को जब मशीनरी का युग है तो इनको क्यों उतारा जाता है। ये गरीब लोग हैं, रोजी रोटी का सवाल होता है इनके पास में, इसीलिए ये जहां आप और हम उस आ, मतलब उस हॉल के पास में खड़े भी नहीं हो सकते, वहां ये किन परिस्थितियों में अंदर जाने के लिए तैयार होते हैं। ये सब चीज़ें होती है जो हमको ऊपर के लेवल पर डिस्कस करने की ज़रूरत है, इसलिए हम आज यहाँ पर आए हैं। देखिए यही चीज़ है, मैंने आपको बताया ना कि बहुत ही छोटी छोटी इनकी मूलभूत समस्याएं हैं, लेकिन उनको पॉलिसी मैटर बना दिया गया है कि हम जैसे लोकल डिस्ट्रिक्ट लेवल पर और उसको नहीं कर पाते हैं।
चाहे उनके आवास की समस्या हो, चाहे मेडिकल की समस्या हो, चाहे उनका आ, कोई आ, रहना खाना, वो सब चीज़ें उसमें आती है।
उन लोग से भी मुलाकात होगी आज क्या?
तो उन लोगों से भी मुलाकात वैसे एयरपोर्ट पे भी हुई है। और मैं एक्चुअली में देखिए, जो सफाई कर्मचारी वर्ग है ना, उनकी समस्याएं बिना उनको पूछे ही मुझे मालूम है कि उनकी क्या समस्याएं हैं। इसलिए मैं अपनी तरफ से पूरी उनकी तरफ से वहाँ डिस्कस करने वाली हूँ।
झारखंड की कुछ समस्या मैम।
और झारखंड की देखिए लोकल समस्या जो पूरे स्टेट की है, वो एक आई थी मेरे सामने जाति प्रमाण पत्र को लेकर कि इनका जाति प्रमाण पत्र आज तक भी नहीं बन रहा है। अगर जाति प्रमाण पत्र नहीं बनेगा तो आप देखिए किस उसमें कैटेगरी में इनको हम लेंगे और बच्चे कैसे कहाँ हायर एजुकेशन के लिए और कि अच्छी नौकरी के लिए और कैसे अप्लाई करेंगे। ये भी हमारा एक बहुत बड़ा इशू है। यहाँ जो आज मीटिंग होने का मेन उद्देश्य वही है कि जाति प्रमाण पत्र भी इसमें इनको बनाया जाए इनका।
News Wing के लिए रांची से मनीष झा की रिपोर्ट।
Tufcon XT600 HCR TMT Rebar। पहले भी बोला था, अगर घर को बनाना है एक्स्ट्रा टफ।
तो आप भी दिखा सकते हैं अपनी हीरोपंती टफकॉन XT के साथ।